आज तक लोगों को नई मालुम की पूजन करने बेठते हैं तो सबसे पहले क्या करते हैं। पर आपके पास कोई ब्रह्मन नहीं, आपको कोई स्कूति नहीं आती, आपको कोई मंत्र नहीं आता, आपको कोई साधना नहीं आती, आपको कोई तप नहीं आता, और आप इतना तो कर सकते हो, कि भगवान के मंदर में जा करुण को धन्यवाद दे सकते हो, कि तेरी कृपा है जो मुझे चलकर यहां तक बुला लिया दो कदम चलाया यहां तक बुलाया यह तेरी कृपा है और बड़ी कृपा करी जो डलिया भर के पूजन का समान भी लई बड़ी कृपा करी जो दूद भर कर भी लई बड़ी कृपा करी जो कलस भर कर भी लई कितने लोगों का फायदा है कलस भर कर मंदिर ले जाने में कितने लोगों का फायदा हिंदु धर्म में विश्णु पुराण में पद्म पुराण में लिखा है सोभाग के बती नारी जब भरा हुआ पानी का लोटा लेकर कलस लेकर जाती है और उसको देखकर कोई व्यक्ति निकल कर चले जाता है तो जिस काम के लिए जाता है वो काम सफल हो जाता है मंदिर काई लोटा मंदिर काई पानी सिर्पे पल्लू लेके हर हर महाँ दे बस सिव जी के चड़ा रही ओई टे प्रेम से दी जा रही अब फिरी का पानी था तो ये लोटे में मन भी नहीं माने अर करा तो भगवान के सम्मुक में पहुचकर अगर आप जल का पात्र भी लेकर जा रहे हो भरा हुआ लेकर जा रहे हो तो कितनी प्रसंता की बात हिंदू धर्मकी लीती है जिस पात्र को हम जल चड़ाने लेकर जाते है उस पात्र में भगवान के चरणों का जल लाते है खाली पात्र नहीं लाते है कहलाते है भगवान के चरणों का जल उस चरणों तक को लेकर आए घर में रखा सबने अपने नेनों में लगाया हिर्दय में लगाया चितवर्ती में लगाया खाली पात्र हम लेकर वापिस नहीं आ रहा है शिव मंदर में जब जब जाओ जल चड़ाने के लिए जाओ पात्र तुमने शंकर जी को पूरा पानी चड़ावी दिया तो शंकर के चरणारविंद का थोड़ा सा जल पात्र में डाल के भले दो बून लाओ चार बून लाओ इतना सा लाओ पर लाओ और उसको पूरे परिवार के नित्रों में जब लेकर आयो चरणों तक तो लगाओ पर खाली पात्र नहीं लेका रहा है खाली पात्र लाने में ज्यान दीजिए जब आप पूरा जल समर्पित कर देते हैं जल समर्पित भी पूरा करना है भगवान को चड़ा रहे तो पूरा समर्पन होना चीए पूर्ण समर्पन इसलिए संकर भगवान को अदूरा समर्पन इसलिए श्रीफल भी पूर्ण चड़ शिव जी को जल भी चड़ेगा तो पूर्ण जिस जल को चड़ाने के लिले कर गए उसको बचा कर नहीं लाना है शिव मंदर में से रंपूर्ण क्योंकि भगवान के चरण की रज जो हमारे घर में प्रविश करेगी तो हमारा आत्म कल्यांतु सता ही हो जाएगा शिव करुणा कर लिए पर कई लोगों की आदत रहती है और आपने भी गलती करी होगी गए होगे चड़ा कर भी आए होगे पूरा पानी भी उंडेल कर आए ह होगे चड़ा भी दिया चोड़ भी आए पर लेकर नहीं आए हो कई कई लोग गलती कर जाते हैं और फिबात में कहते हैं तो इतने साल से पूजन कर रहा है भगवान हमारी सुनी नहीं दिया तो बगवान के मैं तो तैयार बैठा पर तुन नवा नवा के चली जा लेकर नवान के लिए पास में आकर तो यह लेकर जा भगवान तो कहगा मेरे पास में आया है मांगना कुछ मत बस मुझे जो इस्तनान कराया है मेरा चलनों दख लेकर जा चीड़ दे पूरे घर में संपदा भरना मेरा काम है जहां मेरी चलन की रज पहुच गई वहां संपदा लोग ले जाते हैं पूजन करते कलश भी उडेलते जल्वी चड़ाते पर आते समय खाली लेकर आजाते भगवान को इतना बुरा लगता मेरे दरवाजे से खाली जाए मुझे कितना बुरा लगेगा जो आए वो भर कर जाए बहले दो बूंद लेकर आओ पर उसमें चलनों चीज कहीं उसको भी समय में गर्ग सहीता में कहा गया जब आप घर से जल लेकर जाते हो भरकर तो यह स्रश्टी की जितनी नदियां है प्रथवी पर जितनी नदियां विद्यमान है जितने तलाब जितने सरोबर जितने कुंड जितने विराजमान है उन सारे तीर्थों का जल जब आप घर से लेकर निकलते हो तो तीर्थ का संपूर्न जल आपके कलस में आ जाता है और जब आप उस जल को शिव पर समर्पित कर देती हो और दो बून चरना दक लेकर जब जाती हो तो शिव महापुरान गर्ग सहीता पदम पुरान कहती है वो जल साधरन नहीं रह चेहरे पर परसंता होना चाहिए किसी से मिलने जाओ ना चेहरे पर अगर परसंता नहीं और ऐसे पहुझ गए न तो वह सरिष्टता नहीं मानी दे तुम तुमारी बेहन के घर जाओ सती महिया जलकर भस में क्यों होई माता सती के भस महोने का कारण क्या था सती को पिता पर जितना क्रोध आया उससे ज़्यादा क्रोध सती माता को अपनी बेहनों पर आया कि मेरी इतनी बेहन ये 60 की 60 मेहन मेरे सामने खड़ी रही और में आई तो प्रेम से मुस्कुराई तक नहीं आप किसी किया जाओ और कोई किया पहुचे और जाते से आप उस पहुचे और कहा जी जी रादे रादे जैसी कृष्णा हरार महादे श्री शिवाए नमस तुभ्यम हौम नमस शिवाए आपने बोला और उसके चेरे पर प्रसंता नहीं आए तो यसे घर में जाने से फाइदा और आप किसी किया जा रहे तो आपके चेरे पर भी प्रसंता होना चाहिए तो तुमारे चेहरे पर प्रसंता होना चाहिए भगवान को भी लगे दुख भले है इसको पर चेहरे पर प्रसंता है Υπότιτλοι AUTHORWAVE